जन्वरी में देश के शिर्श पहलवान, बजरंग पुनिया, विनेश फोगाट और साक्षी मलिक जिल्ली के जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन में सेक्ड़ों पहलवानों के साथ शामिल हुए पहलवानों ने बीजेपी सांसद और राष्ट जे कुष्टी महासंग के तत्कालिन प्रमुक ब्रेजबुशन शरंश सीहें पर महिला पहलवान का योध उत्परण्द करने का आरोप लगया था आरोपो ने तुफान कड़ा कर दिया था जिसे सरकार को सतारूर पार्टे के सांसत के खिलाफ जाज शुरू करनी पड़ी इस साल के अंत में जुन में सरकार के साथ बैटक के बाद पहलवानों ने विरोध प्रदर्शन बंद कर दिया योनुत पिडन और अपराधिक धम की सहित गंभीर आरोपो का सामना करने वाले सीय ने आरोपो को खारिच कर दिया है विरोध और उसके बाद की घटनाव के कारण एशिया कुष्टी चंपेंशिप जो वारत में आजित होनी थी गदाकिस्टान में स्थाना अंतरित कर दी गई दिल्ली की अब समाप्त हो चुकी शराब नीती के समंदित बस्टाचार के मामले में 26 फरवरी को दिल्ली के उपर पूरी मुख्य मंत्री मनिश्टी सिदिया को गिरपतार कर लिया गया था दिल्ली के पुरूप मुख्यमंते मरेश सिसुदिया जिने आम आदमी पार्टी के नंबर दो निता के रूप में देखा जाता था दिल्ली की अब समाप्त हो चुकी शरावनिती से सम्मंदित बरश्टचार के मामले में 26 फरवरी को गिरपतार किया गया था यगटना करम अर्विन केजीवाल सरकार के लिए बड़ा जटका था इससे पहले आपके वरिष्टनेता सतिनर जयन को बरश्टचार के एक मामले में गिरपतार किया गया था बाद में अक्तूबर में आप सांसा संजेसिया को भी गिरपतार कर लिया था श्री सिसुदिया ने अपने खिलाब आरोपों को खारिज कर दिया है और भाजपा के नेतोतोवाली के सरकार पर राजनितिक कारणों से उन्हें निशाना बनाने का आरोप लगाया है वेजमानत के लिए अदालोतों का दरवाजा खटखटा रहे हैं लिकिन अब तक उन्हें कोई राहत नहीं मिली है भारती जंता पार्टी ने मwrAl Ch में त्रि पूरा में चुनाओ जित कर और मेगाले तथा万 अगालैन में शर्थारूड गटबंधन में शामिल होकर पुरवत्तर में अपना प्रभाव मजबुत किया त्रिपूरा चुनाओं में पुर्व कॉंग्रेस नेता और पुर्व शाहे प्रद्योत विक्रम मानिक के देवबर्मा के नेतित वाली आदिवासी पार्टी टिपरा मोथा का भी उदय हुआ कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी को मार्च में एक सांसत के रूप में आयोग्य कोशित कर दिया गया था जब गुजरात की एक अदालत ने उन्हें मोधी उपनाम पर उनकी टिपणी के लिए मानहानी मामले में दोशी ठाराया था इससे उनकी पार्टी कॉंग्रेस और अन्वी पक्षी ताकतों ने भी भारी अंगामा किया अगस्त में उच्चितम नियाले द्वारा उनकी दोशे सिद्धी पर टोक लगाने के बाद श्री गांधी को राहत मिलनी जिससे उन्हें सांसत के रूप में फिर से बाहल किया जा सका जेल में बंद गैंगसर और पूर्वसांसद अतिक अहमद फरवरी में उमेश पाल की दिन धाड़ हत्या के बाद सुर्कियों में आए पाल एक पुरो धाय के हत्या के मामने में गावा था जिसमें अहमद आरोपी था कैमेरे में कैद होई इस चवकाने वाली गोली बारे में कतित तोर पर उनके कैद रिष्टेदार शामिल थे 15 अपरेल को अतिक अहमद और उनके भाई अश्रफ को पुलिस रुक्षा के तहट मेडिकल जाज के लिए जारा रहा था जब खुद को पत्रकार बताने वाले तीन लोगों ने उने करिप से गोली मार दी जिसकी उनकी तुरंद मौत हो गए देल दहला देने वाली ये गटना लाई टेलिवीजन पर देखी के जिससे उतरपदरिश पुलिस के व्यापकालो चना हुई इस बात पर सवाल उठाए गए कि पुलिस के घेरावंदे के बावजूद हट्यारे गैंस्टर और उसके बाई को बिल्कुल नजदिक से गोली मारने में कैसे काम्याब रहे इस अपरेल में भारत चीन को पिछाड़ कर दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला देश बन गया है भारत को अब अपने जिर्ण सांकी के लावांश का लाव मिलने के उमीर है क्योंकि उसकी कूल आबादे में कामकाजी आबादी के हिस्षदारी भी बढ़ रही है मैं में करनाटक विदान सबा चुनाव में कॉंग्रेस ने प्रचंड़ जीत दर्ज के और दाक्षिन राज्य में सत्ता में वापसी की कई चुनाविया सफलताओं के बाद यह जीत मुख्य उपक्ष के लिए बड़ी उपलब दी थी मुख्य मंतरी पत के लिए दो मजबूत दावेदार सिद्धरमया और डिके शिव कुमार होने के बावजुद पार्टी एक जुट मुर्चा बनाया रखने में कामियाव रही मनिपूर में दो समुदायों के बीच हिंसक जड़ब लगातार बढ़ती हुई दिखाई दे रही है बीते दिनों सोशेल मीडिया पर मनिपूर की दो महलाव को निर्वस्तर कर गुमाने और उनके साथ योर उडपिरन करने के वीडियो वाइरल हुई इसके बाद पूरे देश के लोगों ने अपनी अपनी प्रतिक रहा दी और अपना गुस्सा इस विशे पर जाहिर किया मनिपूर में इस साल मही में दो समुदाय बहुसंक्यक मैती और अलपसंक्यक कोकी के बीच हिंसक जड़ब देखने को मिली इस हिंसा में अब तक कम से कम 130 लोग मारे गए हैं और 400 लोग खायल हुए हैं हिंसा को रोकने के लिए इस एनार दसेनिक बलो और पुलिस के संगश के कारण 60,000 से अधिक लोगों को अपने घरों से दूसरी जगव पर जाने के लिए मजबूर होना पड़ा है इन जड़पों के दोरान दोनों समुदाये ने कई जगव पर तोड़ की और कई पुलिस प्थानों से अतियार भी लूट लिए हिंसक जड़प के दोरान सेकडो चर्च और एक दर्जन से अधिक मंदिर को भी तोड़ा गया कही गाउं में आग लगा दी गई चार मई का वीडियो बुधवर को सामने आने के बाद मनीपूर में तमार बढ़ गया जिसमें पुर्वतर राज्यके कुके समुदाय की दो महिलाओं को मैते समुदाय के पुरुशों की भीड़ द्वारा नगना वस्था में गुमाया जा रहा है वारेल वीडियो की प्रतिकरिया में आकुरुशित बिड़ ने गुरुवार को मुख्यारुपी का घर भी जला दिया था इस साल भारत को नया संसद भावन मिल गया है नई संसद में कुल 1230 संसदों के बैठने की व्यवस्ता है लोक तंत्र का मंदिर यानि संसद भावन काफी खूब सूरत दिखता है संसद भावन के द्वार पर सत्य में वजवयते लिखा गया है संसद का वरतमान भावन 1927 में बना था जो अब करीब 100 साल पुरा रहा होने वाला है इसके दोज संसदों में संसदों के बैठने की सुविधा जनक व्यवस्ता का भाव होने की वज़े से नई संसद की जरूरत थी प्रधान मंत्री नर्नेतर मोदी ने पुराने संसद भावन का नाम समविधान सदन रखा है अब पुराने संसद भावन को समविधान सदन के नाम से जाना जाएगा प्रधान मंत्री नर्नेतर मोदी ने दिसंबर 2020 में नई संसद भावन के आधार शिला रखे थी कि इन साल में कम समय में ये नई संसत बन का तैयार हो गए। त्रिकोणिया आकार की चार मिंजलाई इमारत शेवसट हजार पास्टो वर्ग मिटर में फाइली है। पोरानी संसत से नई संसत भवन का लगबग 17,000 वर्ग मिटर बड़ा है। यत्यादुनिक तक्निक से तैयार इस भवन पर भुकम का असर नहीं होगा। नई संसत भवन को बनाने में 1200 करोड के लागत आई हैं जो पहले अनुमानित लागत 931 करोड रुपए तक थी। प Paradise ये दिरुगटना होई। ट्रेइं दिरुगटना में सेकडों परिवार तबाह हो गया। किसी ने अपना बेटाख होया। तो किसी ने अपना पती तो किसी ने अपना भाई। तबाही के मनजर में एक पिता की शवगरह में अपने बीटे को खोजने का वीडियो हुआ था जिसमें वह दुरुगटना स्थल के हर इलाके में जाकर अपने बेटी की तलाश करता दिक राता है वह काफी निराश और हताश था लगबग यही कहानी हर उस परिवारिया शक्स की थी जिसका कोई अपना ट्रेन से रवाना हुआ था और हाथ से काशिकार हुआ था अगले साल होने वाले आम चुनाव में भारती जनतापार्ट से मुकबला करने के लिए एक जूट होने का फैसला किया कॉंगरेस के नितोतों वाले गडबंदन ने अपना नाम भारती राश्टे विकासात्मक समाविशी गडबंदन रखा इस साल में गडबंदन की अब तक विधान सभा चुनाव में हराने के लिए कई विपक्षि दल एक साथ आये हैं अलंकि कॉंगरेस ने हाल के विधान सभा चुनाव में इंडिया गडबंदन की जगह खुद बीजेपी को चुनावते देने का फैसला लिया था उसका कहना था कि लोक सभा और विधान सभा की चुनाव अलग-अलग हैं इस वजो से जिस बिहार में विपक्षि के गडबंदन इंडिया की नीव रखी गई थी और बिहार के मुख्य मंत्री नितिश कुमार विपक्षि एकता के लिए करीव एक साल से कोशिश कर रहे थे वो अभी विपक्षि गडबंद के नेताओं मे जम कर बियान बाचे हुई है भारत चंद्रमा पर उतरने वाला चायो था और चंद्रमा के दक्ष्णेदरो पर आंतर एक श्यान उतारने वाला पहला देश बन गया चंद्रयातीन की सफलता का देश भर में जशन मना गया प्रधान मंत्रियन मोदी ने भारत के चंद्रमा पर उतरने के इस सदी के सबसे प्रेड़ाद एक्षणों में से एक बताया है भारत को चांद पर सफलता मिल गई है चांद रहां तीन ने चांद के सतर पर उतर कर इतिहास रच दिया है चंद्रमा के दक्षणी द्रोपर सफलता पुर्वक उतरने वाला भारत पहला देश बन गया है चंद्रमा पर विकरम लेंडर की सौप लेंडिंग के बाद प्रग्यान रोवर उसमें से निकलेगा और चंद्रमा के सतर पर घूम कर शोध करेगा और जार कर जुटाएगा चहुदा जुले को दोपर दो बजट कर पैतिस मिट बजए स्रीहरी कोटा से उडान भरने वाले चंद्रमा तीन ने अपनी चालिज द्रोपर के लंबी आतरा पूरी की लेंडर रोवर से चंद्रमा के सतर पर शोध करना नव से दस सितमर को G20 शिकर सम्मेलन के दोलन भारत दुनिया भर के निताओं के मेजबानी कर रहा था इसलिए दिल्ली को भैतरिन तरीके से सजाया गया था सडकों को सजाया गया था फवारे लगा गए और फुटपातों को नयरूप दिया गया क्योंकि बड़ी वैटक से पहले राष्टि राजदारी का काया कल्प किया गया शिकर सम्मेलन के प्रमूपरिणामों में अफरीकी संग को सम्मों में शामिल करा था वैश्विक जैवा इंधन, गडबंधन, टिकाव जैवा इंधन को अपनाने की दिशा में एक कदम भी लॉंच किया गया था भारत के लिए बड़ी उपलब्दी भारत-खाड़ी देशों और यूरोप को जोडने वाले आर्थिक गलियारे पर समझोता था वर्ष, 2023 में भारत में G20 ग्रुप की अलग-अलग शेवरों में अलग-अलग समित चलाई गए इसके तहरे G20 की मिटिंग्स देश में दिसंबर तक चलती रही उसमें अलग तरह के इवेंट्स हुए G20 दुनिया के 20 देशों का समू है जिसे मुख्यत तोर पर 20 देशों के वित्तमंत्री और सेंटर बैंक के गवरनर्स का समू भी कहा जाता है जिसे 19 देश और उर्यों पे संग शामिल है बारत का इस समय से इस संगटन का अध्यक्ष था 7 अक्तूबर को हमास ने कई इसराइली शोरों पर हमले किये है जिसमें लगबग 12 सो लोग मारे गए और 200 से अधिक लोगों को बंदग बना लिया गया इसराइल ने कड़ा जवाब देते हुए संक्रिन गाज़ा पट्टी जो हमास का गड़ है इस पर बंबारी की जैसे जैसे युद्ध बढ़ता जा रहा है लगब 20 लाख लोगों की अवादी वाले गाज़ा पट्टी में जुराइल की क्रूर जवाबी कारवाई के वाईश्वेक दिंदा हो रही है अनुमार के मताबिक गाज़ा में 18,000 से ज्यादा लोग मारे गए हैं और 10 लाख से ज्यादा लोग भी स्थापित हुए है इसराइल ने 7 अक्तूबर को नागरी को को निशाना बना कर किये गए आतंकवादी हमलों का हवाला देते हुए अपनी कारवाई को उची ठेराया है युद्ध दविरां सोजेते समझोते के तहत अब तक हमासद्वारा बंदक बना गये सोब से अधिक लोगों को रिहा कर दिया गया है लेकिन युद्ध अभी तक खत्म नहीं हुआ है 17 अक्तूबर को समलेंगी जोड़े तब निराशोय जब सुप्रीम कोर्ट ने समलेंगी एक विवाव को वैद बनाने पर रोक लगा दी इस मामले में पांच नियाईदिशों की समविधान पिठने विशे के जटिलता को दर्शाते हुए चार अलग अलग फैसले सुनाएं हालनकि फैसला सिद्धान्तिक रूप से विवासमानता के विरूत पर आधारित नहीं था बलकि मुख्य रूप से नियाई कानून की चिंताओं पर आधारित था सभी नायदिश इस बात पर सहमत हुए कि विचित्र जोड़े ना तो शहरी है ना ही सब्रांत वादी इन पंक्तियों पर केंद्र केएक तर को खारिच कर दीयागया उनूने एक पैनल के सरकार के प्रस्ताव को सब्कार कर लिया जो समान लिंग वाले जोडु के सांबने आने वाली वें वहार एक समस्याव पर गDon करेगा इस साल पूरिश क्रेकेट विश्व कप में बारत ने शांदार प्रतरशन किया और लगातार 11 मेच में आ जाए रहा हालांकि हमारा विश्व कप अभिया ने राशा में समात हुआ फानल में निलरंग के टीम पर हावी होने के बाद आस्ट्रिया ने ट्राफी अपनी घर ली गए इस वर्लकप में दील तो टूटा लेकिन कई इससे पल भी आ है जिन्होंने दील भी जीत लिया इस विश्व कप में भारत्य ट्रीम का हरफन मौला प्रदर्शत देखने को मिला विश्व कप में लगातार अच्छे प्रदर्शन के लिए विराट कोहली को मैन अब दूर्नामेंट घोशित किया गया और तो वहीं इस दिग्गत बल्ले बाज ने महान बल्ले बाज सचिन तेंडुल करके सरवाधिक वंडे शतको के रिकाट को भी तोड़ दिया गेंद बाजी के मोर्चे पर भारत के महम्मद श्रमी टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा विकट लेने वाले गेंद बाजपन कर उबरे 12 नवंबर को जब देश दिवाली मनाने के लिए जगमागा रहा था उत्तरा खंड के उत्तरा काशिर जिले में एक निर्माणा दिन सुरंग के अंदर 41 निर्माण श्रमिक फस गये थे उसके बाद हिमालेक श्यत्र में एक लंबा और चुनोती पुर्ण बचावा भियान चला कठीन इलाके के कारण ऑप्रेशन को कई असफलताओं का सामना करना पड़ा जैसे जैसे दिन बित्ते गए राष्ट्र ने 41 श्रमिकों के सुरक्षित वापसी कलेप रातना की आखिरकार 16 दिनों की कैद के बाद उन्हें सुरक्षित बाहर निकाला गया दिसम्बर के शुरुवात में भाद जन्ता पाठे ने मध्या प्रदेश, राजस्थान और 36 गड़ में विधान सभा चुनाओं में जीता असल की कॉंग्रेश जिसे इन राज्यों में वहतर प्रदर्शन के उम्मिद थी को तेलंगाना में अपने एक मातर जीत में सांतोना ढूनने पड़ी इन चुनाओं को अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाओं के सेमी फाइनल के तोर पर दिखा जा रहा था इन चुनाओं के खत्म होने के साथ ही अब बड़ी लड़ाई के लिए मंच तयार हो गया है 13 दिसंबर को लोकसभा के अंदर चौकाने वाला दुश्यस सामने आया जब दो भुसपैटियों ने रंगिन धोय के डिब बे तैनात कर दिया और एक डिस्क से डुस्तरे डिस्क पर कूट पड़े जल्दी उन पर काबो पा लिया गया और उन्हें गिरफतार कर लिया गया साथ ही उनके दोस्व यूगो के ओभी गिरफतार कर लिया गया था जिनने बाहर रंगिन धोय का इस्तिमाल किया था चारोप पर कड़े आतंकवात विरुदी कानून गेर कानून निगतिवी दिया अदीनियम के तहट आरोप लगाये गए हैं इस सिलसे में अब तक कुल छे लोगों को गिरबतार किया गया है आरोपी ने कहा है कि उनका उद्देश्य मणी पुरशान थी बेरुसगारी और किसानों के मुद्दे की और दाहे नाकरशिट करना था लेकिन म्लामले की तवह तक जाने के लिए विस्तो जाच जारी है जैसे जैसे साल चत्म हो रहा है और हम दोचार चूबिस में जाने के लिए तैयार हो रहे हैं यहां 2023 की उन घटनाओं पर एक नजर थी जिन्होंने देश और दुनिया के लिए बड़ी सुर्क्या बटोरी इस तरह दिल्चस्प कबरों को देखने के लिए आप देख देरिये इनविसिन नियूज इनविसिन के तमाम दर्शकों को आने वाले 2024 सार के लिए बहुत दोर शुक्राम नाए नमस्कार